हमारा next topic है lactic fill intensity at any point due to a short lactic dipole ठीक है इसको हम solve करने से पहले इसकी diagram देखेंगे A B हमारे पास क्या है एक short lactic dipole moment ठीक है इसकी direction है long A B क्योंकि A पे हमने minus क्या उचार्ज को रख दिया और point B पे हमने plus को रख दिया हमें पता है जो P की direction होती है वो long negative to positive होती है इसलिए जो A B की direction आईगी along A A to B आईगी ठीक है अब हमने क्या find करने है जो इस dipole से मतलब की lactic fill intensity produce होती है किसी भी point K पे उसको find करना है अब ये वले point को आप ध्यान से दिखो जो K point है ना तो इसके मतलगी along है ना ही इसके perpendicular है वो किसी angle पे लाई करता है अब हमें पता है अगर कोई भी vector किसी angle पे लाई करे तो उसके two component होएंगे इसलिए जो A B की dipole moment है उसके two component होएंगे P cos theta and P sin theta अब हमने क्या किया एक हमने line लेली A1 B1 और दूसरी लेली A2 B2 जो हमारे पास P cos theta वाला component था उसको हमने A1 B1 से represent कर दिया जो P sin theta वाला component था उसको हमने A2 B2 से represent कर दिया अब हम इसको solve करते हैं feel intensity at k on the axle line of A1 B1 हमने क्या फाइन करना है lactic feel intensity at a point k on the axle line of A1 B1 अब दियान से देखो जो point k है वो A1 B1 के क्या है axle line पे देखो A1 B1 और point k में angle 0 है इसलिए हम कह सकते हैं जो point k है A1 B1 के axle line पे है ठीक है इसलिए हम A1 B1 के long हमने जो dipole moment को consider किया था वो था P cos theta इसलिए अब हम जहाँ पे P की value क्या प्त करेंगे जो axle वाली आई थी axle वाली हमारे पास क्या आई थी P 2P 1.4 pi epsilon 0 RQ जहाँ पे cos theta है इसलिए हम यहाँ पे लिख देंगे cos theta E1 को हम along KL से represent कर देंगे अब हम find करेंगे feel intensity at k on equatorial line of A2 B2 अब देखो ध्यान से जो A2 B2 है वो A1 B1 के क्या है perpendicular जो A1 B1 है के क्या है along है इसलिए यह k point हम कह सकते हैं A2 B2 के क्या है perpendicular ठीक है इसलिए अब हम यहाँ पे perpendicular का formula put करेंगे वो हमारे पास आया था P.4 pi epsilon 0 RQ यहाँ पे sin theta था इसलिए लिखेंगे यहाँ पे sin theta इसकी direction ले लेंगे हम long km अब हम e1 और e2 का total fine करेंगे ठीक है पहले हम इस parallelogram को complete करते हैं हमने kl के long ले लिया mn और km के long ले लिया ln ठीक है और लाह parallelogram of vector के coding क्या होता है हमारे पास a square plus b square plus 2ab cos theta बट हमारे पास यहाँ पे जो आपस में two lines cut रही है वो आपस में perpendicular है इसलिए cos यहाँ पे हमारे पास आजेगा 90 cos 90 की value होती है 0 इसलिए हमारे पास आजेगा a square plus b square ठीक है मतलों की kl का square plus km का square kl को हमने e1 से represent किया है km को हमने e2 से represent किया है अब हम दोनों की value put कर देंगे e1 की हमारे पास यह वली value है और e2 की हमारे पास यह वली value है ठीक है अब हम क्या करेंगे इसमें से जो common term है उसको out निकाल लेंगे ठीक है बहुत ही हमारे पास पी यहाँ पे भी है यहाँ पे भी है पी को हमने बान का लिया 4 pi epsilon r q को बान काल लिया इसके अंदर क्या रह गया 4 cos theta square plus sin square theta ठीक है अब हम 4 cos theta को कैसे लिख सकते हैं 3 cos theta plus cos theta ठीक है q square root 3 cos theta plus 1 देखो विए यह मतलगी समझाना थोड़ा tough है इसमें हमने क्या किया है जो point k consider किया है उसको ना तो हमने x line पे लिया ना equatorial line पे लिया किसी भी any other point पे लिया देखो हमने e का मतलगी magnitude तो find कर लिया अब हम इसकी direction को find करते हैं direction को find करने का त्रिका होता है tan alpha देखो इस diagram को दियान से देखो tan alpha की value आएगी ln phone kl क्योंकि यह क्या हमारे पास perpendicular यह क्या base tan का formula होता है perpendicular phone base ठीक है और जो ln है हमारे पास वो किसके parallel है km के इसलिए हम यहाँ पे ln की जगा पे km भी put कर सकते हैं अब हम km और kl की value put कर देंगे km को हमने e2 से represent किया था kl को हमने e1 से represent किया था इसलिए हम e2 और e1 की value put कर देंगे ठीक है e2 की हमारे पास value थी p sin theta 4 pi epsilon r cube e1 की हमारे पास value थी 2p cos theta 4 pi epsilon r cube देखो यह 4 pi epsilon 4 pi epsilon कट गया r cube से r cube कट गया P से P कट गया हमारे पास क्या रहा गया साइन थिट्टा पोन को सिट्टा यह हो गया यह वला हमारे पास 2 रहा गया इसलिए टैन अलफा is equal to आगया 1.2 तैन थिट्टा ठीक है इससे हम alpha calculate कर सकते हैं अगर हमने alpha को calculate कर लिया तो हम एकी direction को calculator कर सकते हैं अब हम इसके special case देख लगते हैं when the point के lies on the axle line ठीक है जब के pointer axle line पे होएगा तो angle क्या होएगा 0, it means theta क्या होएगा 0, अब हमें magnitude क्या होता है is equal to p 1.4 pi epsilon r q square root 3 cos square theta plus 1 अब हम theta की value यहाँ पर क्या पूट कर देंगे 0, ठीक है cos 0 की value होती है 1 इसको solve करके हमारे पास यह formula आजिगा ठीक है अब हमें इसकी value direction में put कर देंगे हमने direction की direction में theta को 0 put कर दिया इसलिए हमारे पास tan alpha किसके equal आगया 0 के tan alpha 0 कब होएगा जब angle क्या होएगा हमारे पास 0 next case देखो जब theta किसके equal होएगा 90 ठीक है मतलग जो k point होएगा वो dipole के perpendicular होएगा अब हम क्या करेंगे theta को 90 put कर देंगे cos 90 क्या होता है हमारे पास 0 इसलिए यह वली term सारी cancel होजेगी यह हमारे पास यह वला आजिगा और हम theta की value यहाँ पे भी 90 put कर देंगे ठीक है और 10 90 क्या होता है infinity इसलिए हमारे पास angle क्या आजिगा 90 ठीक है इसको भी आप अच्छे से rough notebook पे solve करके देखना देखना